लॉरेंस गैंग के हार्डकोर अपराधी सचिन जाट को लाया गया महिला थाने, छावनी में तब्दील हुआ परिसर। लॉरेंस गैंग के हार्डकोर अपराधी सचिन जाट को बुधवार को जिला जेल से महिला थाने लाया गया। बुलेट प्रूफ गाड़ी में कमांडो, आरएससी और राजस्थान पुलिस के जाब्ते के साथ उसे जिला जेल से महिला थाने पूछताछ के लिए लाया गया है। आरोपी सचिन जाट को आज कड़ी सुरक्षा के बीच कोर्ट में भी पेश किया जाएगा। आरोपी सचिन जाट को जनवरी 2022 में Churu शहर के पंखा रोड पर स्थित मोयल सैनिटरी और टाइल शोरूम में हुई रंगदारी तथा लूट के मामले में प्रोडक्शन वारंट पर पंजाब की रोपड़ जेल से रविवार को गिरफ्तार किया गया था। Churu जिला जेल में शिनाख्त परेड के बाद बुधवार को सचिन जाट को महिला थाने लाया गया, जहां से कोतवाली पुलिस उसे कोर्ट में पेश करेगी। लॉरेंस गैंग के गुर्गे सचिन जाट पर हत्या के पांच मामलों सहित 18 मुकदमे दर्ज है। कोतवाली सीआई मदनलाल बिश्नोई ने बताया कि 19 जनवरी 2022 को Churu के वार्ड संख्या पाँच निवासी साजिद खान ने मुकदमा दर्ज करवाया था कि उसके पंखा रोड पर मोयल टाइल और सैनिटरी नाम से शोरूम है, जहां एचआर नंबर की एक कार आकर रुकी, जिसमें से चार लड़के उतरकर उसके शोरूम में आए और उन्हें व्हाट्सएप से वीडियो कॉल कर गैंगस्टर संपत नेहरा से बात करवाई। संपत नेहरा ने वीडियो कॉल के जरिए उससे रंगदारी की और शोरूम में आए चार लड़कों में से एक ने उसकी कनपटी पर पिस्तौल लगा दी और दूसरे ने दस हजार रुपये लूट लिए। पूरा घटनाक्रम शोरूम में लगे सीसीटीवी में कैद हुआ था। कोतवाली पुलिस ने आईपीसी की धाराओं में मुकदमा दर्ज कर जांच शुरू की, जिसके बाद पुलिस ने पंजाब की रोपड़ जेल से आरोपी हरियाणा निवासी सचिन जाट को प्रोडक्शन वारंट पर गिरफ्तार कर लिया। अब कोतवाली पुलिस आरोपी सचिन जाट को कोर्ट में पेश कर रिमांड पर भी लेगी।